नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कोरोना की तीसरी लहर से जूझने के लिए कितनी तैयार है सरकार, सुप्रीम कोर्ट। देश अभी कोरोना की दूसरी लहर से जूझ रहा है। स्थिति कितनी भयावह है कि इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि प्रतिदिन चार लाख या उससे आसपास संक्रमण के मामले रोज आ रहे हैं। ऐसे में केंद्र की ओर से यह आशंका जता दी गई है कि देश में कोरोना की तीसरी लहर को आने से रोकना संभव नहीं है। बता दें, कोरोना की दूसरी लहर इतनी खतरनाक है तो तीसरी लहर में क्या होगा, यह सवाल आज भारतीय के जुबान और दिलो दिमाग पर छाया हुआ है। बता दें, दिल्ली में ऑक्सीजन सप्लाई के मामले पर सुनवाई करते हुए केंद्र सरकार से सुप्रीम कोर्ट ने पूछा है कि अगर देश में कोरोना की तीसरी लहर आई तो सरकार उससे कैसे निपटेगी। मौसम विभाग के अनुसार उत्तर प्रदेश और बंगाल की खाड़ी में बने साइक्लोनिक सर्कुलेशन के कारण ही मौसम का मिजाज बदला बदला देखने को मिल रहा है। मौसम विभाग ने आगामी आठ मई तक ऐसे ही मौसम रहने की पूर्वानुमान जताया है। इसके बाद ही मौसम शुष्क और तापमान में बढ़ोतरी हो सकती है। वैक्सीन के लिए 250 करोड़ मंजूर। कोरोना संक्रमण के तीसरे चरण की संभावित शुरुआत के पहले ही झारखंड सरकार की तैयारियां पूरी हो चुकी है और वैक्सीन खरीद के लिए कहीं से पैसे की कोई कमी नहीं है और न ही तैयारियां में कोई अड़चन है। मुख्यमंत्री ने कैबिनेट से अनुमति की प्रत्याशा में झारखंड आकस्मिकता निधि से 250 करोड़ की निकासी के लिए मंजूरी दे दी है और केंद्र से भी जीएसटी की हिस्सेदारी के तौर पर बारह सौ पंचानवे करोड़ रुपए राज्य सरकार को मिल चुके हैं। बता दें, इसके अलावा संक्रमण की रोकथाम के लिए चलाए जा रहे कार्यक्रमों को पूरा करने के लिए केंद्र सरकार ने दो सौ सत्ताईस करोड़ रुपए अलग से दिए हैं। झारखंड शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के भाई का निधन। झारखंड के शिक्षा व मद्य निषेध मंत्री जगरनाथ महतो के अनुज सह तारमी पंचायत के मुखिया वासुदेव महतो का निधन गुरुवार को रांची के मेडिका अस्पताल में इलाज के दौरान हो गया। बता दें, वे कुछ दिनों से बीमार थे। कोविड रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद 16 अप्रैल को बोकारो सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया था। वैक्सीन को लेकर झारखंड सरकार का सभी उपायुक्तों को निर्देश। केंद्र सरकार ने 45 वर्ष से अधिक आयु के लोगों के टीकाकरण के लिए भेजी जाने वाली वैक्सीन में 70 फीसद वैक्सीन का इस्तेमाल दूसरी डोज के रूप में करने को कहा है। इस आलोक में झारखंड के स्वास्थ्य विभाग ने सभी उपायुक्तों व सिविल सर्जनों को निर्देश जारी कर दिए हैं। इसके तहत तीस फीसद वैक्सीन का ही इस्तेमाल पहली डोज के टीकाकरण में किया जाएगा। बता दें, केंद्र सरकार ने दूसरी डोज के टीकाकरण में तेजी लाने के उद्देश्य को लेकर यह निर्देश दिया है।
रांची में पीएलएफआई के पांच हार्डकोर उग्रवादी हथियार के साथ धराए। रांची पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। बता दें, रांची जिले के अनगड़ा इलाके से पीएलएफआई के पांच हार्डकोर उग्रवादी को गिरफ्तार किया गया है। इनके पास से चार पिस्टल, चार गोलियां, कार्बाइन की खाली मैगजीन सहित अन्य सामान बरामद किए गए हैं। बता दें, रांची के एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा को गुप्त सूचना मिली थी कि अनगड़ा इलाके में लेवी वसूलने के लिए पीएलएफआई संगठन के उग्रवादी अपराध की योजना बना रहे हैं। रांची रिम्स में 528 बेड का कोविड अस्पताल तैयार। झारखंड के अस्पतालों में कोरोना संक्रमितों को बेड, ऑक्सीजन, वेंटिलेटर और अन्य चिकित्सकीय संसाधनों की कमी न हो, इसके लिए राज्य सरकार ने युद्ध स्तर पर प्रयास किए हैं। कोरोना की दूसरी लहर में जैसे जैसे चुनौतियां सामने आ रही है, व्यवस्था और सुविधाओं को दुरुस्त किया जा रहा है। बता दें, मुख्यमंत्री hemant Soren ने गुरुवार को रिम्स में 528 बेडों की क्षमता वाले अस्थायी कोविड अस्पताल का ऑनलाइन उद्घाटन करते हुए ये बातें कही। मुख्यमंत्री ने कहा कि सीमित संसाधनों के बीच विभिन्न अस्पतालों में ऑक्सीजन युक्त बेड और वेंटिलेटर समेत अन्य चिकित्सकीय संसाधन बढ़ाए जा रहे हैं। झारखंड की चालीस हजार सहिया को सरकार छह माह तक एक हजार अतिरिक्त प्रोत्साहन राशि देगी। अपनी जान जोखिम में डालकर कोरोना नियंत्रण से संबंधित विभिन्न कार्य कर रही राज्य की लगभग चालीस हजार सहिया को झारखंड सरकार इस बार भी विशेष प्रोत्साहन राशि देगी। बता दें, कोरोना नियंत्रण कार्य में लगी सहिया को अन्य कार्यक्रमों में मिलने वाली प्रोत्साहन राशि के अलावा एक हजार रुपये अतिरिक्त प्रोत्साहन राशि मिलेगी। केंद्र की स्वीकृति के बाद इस संबंध में सभी उपायुक्तों व सिविल सर्जनों को निर्देश जारी कर दिए गए हैं। पलामू में मरीज की मौत के बाद जमकर हंगामा। पलामू प्रमंडल मुख्यालय मेदिनीनगर स्थित मेदिनी राय मेडिकल कॉलेज अस्पताल के जीएनएम कॉलेज स्थित कोविड वार्ड में गुरुवार को कोरोना संक्रमित की मौत के बाद स्वजनों ने जमकर हंगामा किया। ड्यूटी कर रही सामुदायिक स्वास्थ्य पदाधिकारी सीएचओ रेखा तिर्की की पिटाई भी कर दी है। झारखंड में उनहत्तर से चौहत्तर नए केस मिले हैं। झारखंड में 133 मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या चौंतीस सौ उनासी है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या साठ हज़ार छः सौ तैंतीस है। भारत में चार लाख चौदह हज़ार एक सौ बयासी नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या दो लाख चौंतीस हज़ार इकहत्तर है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या छत्तीस लाख चौवालीस हज़ार चार सौ छत्तीस है। भारत में तीन लाख अट्ठाईस हज़ार एक सौ इकतालीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में भी संतावन सौ उनचालीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में उनहत्तर से चौहत्तर नए केस मिले हैं, जो रांची से बारह सौ पैंतीस, पूर्वी सिंहभूम एक हज़ार दस, हजारीबाग चार सौ छिहत्तर, बोकारो तीन सौ तैंतीस, धनबाद एक सौ बहत्तर, रामगढ़ दो सौ अस्सी, कोडरमा तीन सौ बीस, पश्चिमी सिंहभूम तीन सौ इक्कीस, देवघर दो सौ आठ, पलामू तीन सौ तीस, गुमला तीन सौ छियालीस, गिरिडीह एक सौ संतानवे, सरायकेला एक सौ तैंतीस, खूंटी एक सौ छियासी, लातेहार दो सौ उनहत्तर, लोहरदगा तीन सौ छब्बीस, गढ़वा एक सौ उन्नीस, सिमडेगा एक सौ चौहत्तर, गोड्डा नब्बे, चतरा एक सौ दस, जामताड़ा एक सौ इक्यावन, दुमका पचासी, साहेबगंज उनहत्तर, पाकुड़ से चौंतीस मरीज मिले हैं।
झारखंड में आंधी, पानी और वज्रपात से सात लोगों की मौत, दो घायल। राज्य के विभिन्न जिलों में पिछले 24 घंटे में आंधी, पानी और वज्रपात की घटनाओं ने सात लोगों की जान ले ली, जबकि एक बच्ची समेत दो घायल भी हैं। बता दें, वज्रपात से सबसे ज़्यादा तीन लोगों की मौत हजारीबाग में हुई है। वहीं गढ़वा में वज्रपात की दो अलग अलग घटनाओं में एक मजदूर की मौत हो गई, जबकि एक बच्ची बुरी तरह झुलस गई है। क्वारंटाइन सेंटर चिन्हित कर पानी, बिजली उपलब्ध कराने का निर्देश। प्रवासी मजदूरों के झारखंड वापसी के मद्देनजर उपायुक्त छवि रंजन ने संबंधित पदाधिकारियों को उनके इलाके में बनने वाले क्वारंटीन सेंटर को चिन्हित कर उन्हें दुरुस्त करने का निर्देश दिया है। बता दें, प्रवासी मजदूरों के पहुँचने के पहले ही सभी व्यवस्था पूरी करने को कहा गया है। उपायुक्त ने सभी प्रखंड विकास पदाधिकारी और इंसिडेंट कमांडर से उनके संबंधित प्रखंड एवं पंचायतों में अविलंब क्वारंटाइन सेंटर चिन्हित करने का गुरुवार को निर्देश दिया। ऑक्सीजन स्टोरेज टैंक देने में झारखंड को प्राथमिकता दे केंद्र हाईकोर्ट। सदर अस्पताल की लचर व्यवस्था पर सुनवाई करते हुए झारखंड हाईकोर्ट ने केंद्र सरकार को यह सुनिश्चित करने को कहा है कि झारखंड को ऑक्सीजन स्टोरेज टैंक देने में प्राथमिकता मिले। गुरुवार को मामले की सुनवाई करते हुए chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने राज्य सरकार को टैंक के लिए केंद्र सरकार को आवेदन देने को कहा। बता दें, अदालत ने कहा कि झारखंड से देश के कई राज्यों को ऑक्सीजन की सप्लाई की जा रही है, लगातार ऑक्सीजन की आपूर्ति हो रही है। ऐसे में झारखंड की जरूरतों को केंद्र सरकार को प्राथमिकता के तौर पर लेना चाहिए। रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने गुरुवार को प्रवासी मजदूरों को क्वारंटीन सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है। बता दें, कोविड 19 के बढ़ते संक्रमण के नियंत्रण के लिए सरकार की ओर से जारी दिशा निर्देश को लेकर उपायुक्त ने यह निर्देश दिया है। उन्होंने प्रवासी श्रमिकों के आने से पहले ही क्वारंटीन सेंटर को दुरुस्त कर लिए जाने को कहा है। प्रवासी श्रमिकों को हर हाल में गाँव में काम मिले, आराधना पटनायक। झारखंड के सभी गाँवों में मनरेगा के तहत छह योजनाओं को संचालित किया गया है। बता दें, इस संबंध में गुरुवार को ग्रामीण विकास सचिव आराधना पटनायक ने विभागीय अधिकारियों को निर्देश जारी कर दिए हैं। आराधना पटनायक की अध्यक्षता में मनरेगा आयुक्त वरुण रंजन, सभी जिले के डीडीसी और सभी बीडीओ के साथ मनरेगा योजना की प्रगति की समीक्षा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से की गई। इस दौरान कहा गया कि कोरोना संक्रमण काल में श्रमिकों को गाँव में ही रोजगार उपलब्ध कराने को प्राथमिकता देनी है। हाउस टैक्स, बिजली बिल व स्कूल फीस में तीन महीने की छूट दे सरकार। प्रदेश कांग्रेस के पूर्व उपाध्यक्ष अनादि ब्रह्मा ने गुरुवार को मुख्यमंत्री hemant Soren एवं प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष रामेश्वर उरांव को पत्र लिखा है। उन्होंने पत्र लिखकर मांग की है कि हाउस टैक्स, बिजली बिल, सभी स्कूलों की फीस, वाहनों के टैक्स आदि में कम से कम तीन महीने की छूट देने पर विचार किया जाए। उन्होंने पत्र में कहा है कि ऐसे उपभोक्ता जो आदतन डिफॉल्टर रहे हैं, उनको यह छूट नहीं मिलनी चाहिए। शहर के आसपास किसानों के उत्पाद को बाजार की व्यवस्था की जाए ताकि उनको कम से कम लागत राशि प्राप्त हो सके।
मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा है कि राज्य के अस्पतालों में कोरोना संक्रमितों को बेड, ऑक्सीजन, वेंटिलेटर और अन्य चिकित्सकीय संसाधनों की कमी नहीं हो, इसी संकल्प के साथ सरकार लगातार प्रयास करती आ रही है। कोरोना की दूसरी लहर में जैसे जैसे चुनौतियां सामने आ रही है, व्यवस्था और सुविधाओं को दुरुस्त किया जा रहा है। बता दें, मुख्यमंत्री गुरुवार को रांची स्थित रिम्स में 528 बेडों की क्षमता वाले अस्थायी कोविड अस्पताल का ऑनलाइन उद्घाटन के मौके पर ये सभी बोल रहे थे। धन्यवाद।